नमस्कार, मैं हूं मेघा सिंह और आप सभी का स्वागत है S P N nine news में। महाराष्ट्र में सियासत एक बार फिर से गर्मा चुकी है और देखा जा रहा है कि अब बगावती सुर eknath shinde गुट से उठते हुए नजर आ रहे हैं। जी हां, हाल ही में जिस तरह से कैबिनेट विस्तार हुआ है, उसके बाद विभागों का जिस तरह से बंटवारा हुआ है, इस बंटवारे से नाखुश हैं शिंदे गुट के कई सारे विधायक और अब गुटबाजी के अंदर ही गुटबाजी होते हुए नजर आ रही है। लेकिन सवाल यही उठ रहा है कि क्या शिंदे गुट के विधायक नाराज होने के बाद अब वापसी कर सकते हैं शिवसेना और uddhav thackeray की ओर? यहां पर देखा जा रहा है कि uddhav thackeray इस पूरी राजनीति के बाद अब काफी कॉन्फिडेंट नजर आ रहे हैं। भले ही सत्ता से उनका सफाया हो चुका है, लेकिन uddhav thackeray ये दावा कर रहे हैं कि जल्द ही शिवसेना की सत्ता में वापसी होने वाली है। और जिस तरह से बगावती सुर eknath shinde गुट के अंदर चल रहा है, उससे कहीं ना कहीं अब uddhav thackeray के जो यहाँ पर कहने थे, जो बोल थे, वो कहीं ना कहीं साबित होते हुए नजर आ रहे हैं। चलिए इन सारे मुद्दों पर आज हम चर्चा करेंगे और हमारे साथ मौजूद है नेहा। नेहा, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है। नेहा, जिस तरह से आज महाराष्ट्र की स्थिति देखी जा रही है, बीजेपी तो पूरी तरह से सही है, उन्होंने डिप्टी सीएम का पद ले लिया, साथ ही बड़े गृह मंत्रालय, स्वास्थ्य मंत्रालय, ये सारे मंत्रालय अपने पाले में कर लिया। लेकिन अब मुश्किलें eknath shinde की बढ़ रही है, क्योंकि इन मंत्रालय और विभागों की बंटवारे की वजह से कहीं ना कहीं गुट के अंदर जो देखा जा रहा है बवाल मच रहा है। चाहे वो कृषि मंत्रालय हो, जिस मंत्री को दिया है eknath shinde ने ये मंत्रालय, उससे भी खुश नहीं नजर आ रहे कई सारे विधायक। और जिस तरह से विभागों का बंटवारा हुआ है, कई सारे विधायकों का डिमोशन हो गया है, यानी कि जो कि uddhav thackeray में जो आगे अच्छे पद पर थे, आज शिंदे सरकार में उनका जो है देखा जा रहा है कि वो अहम पद उन्हें नहीं मिला है। तो क्या लग रहा है, इससे मुश्किलें शिंदे की बढ़ने वाली है आने वाले समय में?
देखिए मेघा, अगर यहाँ पर हम बात करें महाराष्ट्र के बारे में कि महाराष्ट्र में अभी तक ये सोचा और माना जा रहा था कि जिस दिन मंत्रिमंडल का विस्तार हो जाएगा उस दिन ये कलह कहीं ना कहीं शांत हो जाएगी, लेकिन यहाँ पर तो इसके उलट ही देखने को मिल रहा है। यहाँ पर कलह खत्म होने के बजाय और ज़्यादा बढ़ती जा रही है। जिस तरीके से यहाँ eknath shinde के गुट के जो विधायक हैं वो अपनी नाराजगी जो दिखा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर वो नाराजगी इसलिए दिखाए जा रहे हैं क्योंकि यहाँ पर eknath shinde ने ये वादा किया था अपने विधायकों से कि इनको मतलब कि उनके विधायकों को मंत्रिमंडल में जगह दी जाएगी, लेकिन कुछ ऐसे विधायक हैं जिनका नाम भी उस मंत्री लिस्ट में नहीं था, जिस वजह से वो नाराज हो चुके हैं। और शायद उनकी नाराजगी ये लंबी चल सकती है, क्योंकि देखिए मंत्रिमंडल का विस्तार तो हो चुका है और उनको उसमें कोई जगह नहीं मिली है। अब वो उन विधायकों के लिए दोबारा से मंत्रिमंडल का मंत्रिमंडल का विस्तार तो करेंगे नहीं, यानी कि वो जो विधायक है उनका अभी भी कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि आने वाले समय में ये भी हो सकता है कि वो उद्धव गुट के पाले में जा सकते हैं, क्योंकि अगर उनको यहाँ पे कोई जगह नहीं मिली तो वो उद्धव गुट में इसलिए जा सकते हैं कि उद्धव गुट को तो ज़रूरत है विधायकों की। और अगर आप मानिए कि एक एक करके विधायक यहाँ शिंदे गुट से उद्धव गुट में चले जाते हैं तो शायद आने वाले समय में शिंदे गुट की कुर्सी, शिंदे की कुर्सी को बहुत ज़्यादा खतरा आप माना जाएगा।
जी बिल्कुल, यहाँ पर अगर जिस चालीस विधायकों के साथ उन्होंने आज गठबंधन की जो सरकार बनाई है बीजेपी के साथ, वो सरकार कहीं ना कहीं हिल सकती है और इसके साथ ही कुर्सी भी छिन सकती है शिंदे की। लेकिन अब सवाल ये उठ रहा है कि क्या वो विधायक वापसी कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर uddhav thackeray दोनों हाथों से स्वागत करने के लिए तैयार है उन बागी विधायकों का। तो यहाँ पर नेहा अगर बात की जाए, दावा यही किया जा रहा था एम वी ए की तरफ से कि छह महीने के अंदर ही सरकार गिर जाएगी, छह महीने के अंदर ही मध्यवर्ती चुनाव हो जाएंगे और शिवसेना जल्द ही वापसी करेगी। ये दावे कितने हद तक अब जाकर सही नजर आ रहे हैं?
देखिए, यहाँ पर अगर बात करते हैं कि शरद पवार ने और संजय राउत ने सबसे पहले ये बयान दिया था कि ये जो सरकार है छः महीने से ज़्यादा नहीं टिकने वाली है और ढाई साल की तो बहुत दूर की बात है। यानी कि उनका कहना था कि uddhav thackeray दोबारा से सत्ता में आएंगे। लेकिन देखिए, यहाँ पर मैं एक चीज़ बताना चाहती हूँ, अगर बिहार का उदाहरण मैं लेती हूँ तो बिहार में भी तमाम विपक्षी पार्टियां यही कह रही हैं, हालांकि बीजेपी यही कह रही है कि ये जो सरकार है ये ज़्यादा दिन नहीं टिकेगी, मुश्किल से पाँच छः महीने टिकेगी और दोबारा से वहाँ बीजेपी सत्ता में आ जाएगी। लेकिन यहाँ पर तो बीजेपी ऑलरेडी सत्ता में है, बीजेपी का ही हो रहा है, तो तब यहाँ पर विपक्षी पार्टियां ये कह रही है कि ये सरकार यहाँ पर ज़्यादा दिन नहीं रुकने वाली। देखिए, उसके पीछे का भी कारण है, चालीस दिन से ज़्यादा हो चुका है मंत्रिमंडल के विस्तार को शपथ ग्रहण करे और मंत्रिमंडल के विस्तार को चार से पाँच दिन हो चुके हैं, लेकिन अभी भी महाराष्ट्र को लेकर, महाराष्ट्र के विकास को लेकर यहाँ देवेंद्र फडणवीस और eknath shinde ने कोई ऐसी बैठक नहीं की जिससे ये पता चले या जिससे ये महसूस हो कि हाँ वो महाराष्ट्र की जनता के लिए कुछ काम कर रहे हैं। और सिर्फ और सिर्फ इन इन्हीं कमियों की वजह से eknath shinde अपनी कुर्सी छोड़ेंगे और देवेंद्र फडणवीस यहाँ अपनी कुर्सी छोड़ेंगे।
जी बिल्कुल, महाराष्ट्र में कहीं ना कहीं राजनीति की वजह से जनता को नकारते हुए नजर आ रही है शिंदे सरकार। ऐसे में सवाल ये उठ रहा है कि क्या अब जनता आने वाले समय में उन्हें नकार देगी, क्योंकि शिवसेना यहाँ पर पूरी कॉन्फिडेंस नजर आ रही है कि जल्द ही uddhav thackeray की सत्ता में एंट्री होने वाली है और eknath shinde की सरकार गिरने वाली है। तो ऐसे में अगर बात किया जाए तो बीजेपी कहाँ स्टैंड करती है? आपको क्या लगता है कि जैसे एकनाथ शिंदे गुट के अंदर जो यहाँ पर बगावती सुगबुगाहट देखने को मिल रही है, अगर कल होकर eknath shinde के विधायक शिवसेना की तरफ रुख करते हैं तो क्या यहाँ पर बीजेपी भी शिवसेना की तरफ रुख कर सकती है और eknath shinde को बीच मझधार में छोड़ सकती है?
देखिए, यहाँ पर मेरा इस बारे में थोड़ा सा अभी कहना मुश्किल होगा कि यहाँ बीजेपी शिंदे की तरफ, बीजेपी यहाँ uddhav thackeray की तरफ रुख कर सकती है कि नहीं, क्योंकि यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि uddhav thackeray की तरफ अगर यहाँ पर देखा जाता है कि uddhav thackeray के हित में फैसला आता है या फिर बागी विधायक जो हैं वो उद्धव गुट की तरफ आते हैं तो शायद यहाँ eknath shinde अकेले पड़ जाएंगे। और जैसे कि कपिल सिब्बल ने भी कहा था कि यहाँ पर जो शिवसेना है उसी के जो असली हकदार हैं वो uddhav thackeray ही हैं और रहने वाले हैं। तो यानी कि ये मान लेना चाहिए कि eknath shinde या तो किसी पार्टी के साथ गठबंधन करेंगे या फिर अकेले ही मुझे लगता है कि महाराष्ट्र की सत्ता पर बैठे रहेंगे।
जी बिल्कुल, eknath shinde अपने राजनीतिक भविष्य को किस तरह से बचाते हैं ये भी एक सवाल है, और किस तरह से शिवसेना वापस में सत्ता में एंट्री करती है ये भी एक सवाल है। लेकिन इसी बीच बीजेपी अभी फिलहाल खामोश है। भले ही यहाँ पर बगावती तेवर eknath shinde गुट के अंदर देखे जा रहे हैं, लेकिन अभी भी देखा जा रहा है कि शिंदे इन विधायकों को मनाने में लगे हुए हैं। जो सत्ता की लालच आज शिंदे देकर लाए थे वो कहीं ना कहीं इन विधायकों का पूरा नहीं हो रहा है। तो क्या यहाँ पर नेहा लग सकता है कि वो जो लालच शिंदे दे रहे थे, क्या वही लालच यहाँ पर uddhav thackeray अब देने की कोशिश करेंगे? और पर्दे के पीछे की राजनीति की बात की जाए तो क्या अब uddhav thackeray उन विधायकों को जो है अपने पाले में लाकर महाराष्ट्र में एक नया खेल करेंगे?
देखिए, यहाँ पर पाले की बात अगर हो रही है तो मेघा यहाँ पर वो वाली चीज हो सकती है कि दो पार्टियों की लड़ाई में यहाँ तीसरी पार्टी फायदा फायदा ले सकती है।
जी
तो अगर यहाँ शिंदे गुट अपने विधायकों की तरफ ध्यान नहीं देते हैं शिंदे, तो बिल्कुल यहाँ वो लालच जरूर देंगे uddhav thackeray, क्योंकि उनको जरूरत है इस वक्त विधायकों की। और अगर विधायक एक बार शिंदे के हाथ से निकल गए तो शायद शिंदे के लिए आने वाले समय में बहुत मुश्किल हो सकती है।
जी बिल्कुल, यहाँ पर शिवसेना कहीं ना कहीं एक बार फिर से सत्ता में कमबैक करने की रणनीति बना रही है और जिस तरह से आज शिंदे गुट के अंदर बगावती तेवर निकलते हुए नजर आ रहे हैं, बगावती की जो है शुरुआत कहीं ना कहीं शिंदे गुट के अंदर नजर आ रही है। क्या इसका फायदा uddhav thackeray आने वाले समय में उठाकर जो दाव यहाँ पर शिंदे ने uddhav thackeray के खिलाफ खेला था, क्या वही दाव दोबारा से uddhav thackeray शिंदे के खिलाफ खेलकर महाराष्ट्र की राजनीति में कमबैक कर सकते हैं? चलिए, इस पर आपकी क्या राय है जरूर हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। फिलहाल आज के लिए बस इतना ही। आगे की खबरों के लिए देखते रहिए S P N nine news. धन्यवाद।